UP Radiology Society द्वारा हो रही नई नई तकनीकों पर मन्थन आगरा में चल रहा है जिसमें देश भर के Radiologist चिकिसक भाग ले रहे हैं सीटी और MRI के सेशन्स हो रहे हैं अल्टर साउंड में हमने विशेज ध्यान दिया है कि इनफर्टिलिटी जो इनफर्टिलिटी होती है मेल और फीमिल दोनों पर हम लोग लेक्चर हो चुके हैं और शाम को हम लोग मस्कुलो स्केलेटर सिस्टम मस्ल्स में और मास्पेशी में जो अल्टर साउंड का रोल आ रहा है उस पर हमारा विशेज ध्यान दिया जा रहा है इस बर यह दो दिन का प्रोग्राम है हमारा दो दिफसिय प्रोग्राम है तो आज हमारे जब पहले वाले सेशन में जो प्रोग्राम हुए उसके अंदर पुरुश और महिला का मतलब की टेटी के रस्ते के दोवारा प्रोस्टेट की जांच यह डॉक्टर हुजा ने स्क्यूपर व्याक्यान दिया और इन सब चीदों से महिला पुरुश में बरावर बरावर की हिस्सेदारी होती है बांच्बन में तो उन दोनों के बहुत इंपोर्डेंट है कि दोनो स्केलेटल इमेजिंग जो है यानि की यह कलाई के हैं शोल्डर जॉइंस हैं गुटने के जॉइंस हैं इन सब में जाने वाले टेंडेंस लिगमेंट्स और इनकी जो पितॉल्जिस हैं उनकी स्टेडी अल्ट्रसाउंग के द्वारा बहुत संबब है और एमराई के द्वार हैं इस कॉंफरेंस में और कॉंफरेंस बहुत अच्छी माध्यम होते हैं जिसमें हम लेटेस्ट रिसर्च को जान सकते हैं क्योंकि मेडिकल एक एवर एवॉल्विंग रोज नया आविशकार होता है नए तरीके से रिसर्च होती है जिससे कि हम मरीजों का को हेल्प करके और आगे उनकी ट्रीटमेंट में बेटर योगदान दे सके इसके लिए यह कॉंफरेंस आयोजित होती है और होपफुली यह बहुत अच्छी कॉंफरेंस दो दिन के लिए रहेगी है यह यूपी रिकॉन बहुत सालों बाद आगरा में हो रही है और हमारे बहुत ही यह सहुब आया रही है यूपी रिकॉन 33 रिकॉन का आज उद्गाटन संपन हुआ है जो डॉक्टर टीबियस बक्षी सर जो हमारे चीफ गेस्ट है और डॉक्टर एसके भारगव सर गेस्ट ऑफ और चीफ पेटरन डॉक्टर आउजा सर इन सब के नित्रत्म में आज इस कारिशाला का आयरेजन हुआ है इसमें करीब 200-200 से सवादोसो के लगभग डेलिएट्स ने हिस्सा ले रहे हैं जिसमें सबसे अच्छी बात ये है कि जो हमारे यंग रेडियोलोजिस्ट असी के आसपास यंग रेडियोलोजिस्ट का पार्टिसिपेश्ञ है जो कि महत्रुद दिखाता ह कि वो सब नई टेक्निक को सीखने के लिए पूरे मनोयोग से लगे हुए हैं